हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ के मैथ से चैप्टर नंबर सेवन ट्रायंगल्स से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 7.3 का क्वेश्चन नंबर वन है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Playlist की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है और इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। Question number one, triangle ABC and triangle DBC are two isosceles triangles on the same base BC and vertices A and D are on the same side of BC. See figure 7.39, ये आपका फिगर है। If AD is extended to intersect BC at P, so that first triangle ABD is congruent to triangle ACD, second triangle ABP is congruent to triangle ACP, third AP bisect angle A as well as angle D, fourth AP is the perpendicular bisector of BC। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा P पॉइंट है, ये हमारा फिगर है A B C, एक isosceles Triangle है, फिर D B C एक दूसरा isosceles Triangle है। तो जब A B C एक isosceles Triangle है तो ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल होगी, और जब D B C एक isosceles Triangle है तो ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल होगी, ठीक है। और ये हमें जो है AP परपेंडिकुलर प्रूव करना है, ठीक है। तो चलो फिर हम इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन आपके पास होगा तो आपको राइट करने की जरूरत नहीं है, मैं इसे मिटा देता हूं और इसे फिर से सॉल्व करता हूं। सो सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। Solution first, in triangle ABD and triangle ACD we have, तो जब आप इस ट्रायंगल में देखोगे ABD और ACD में, तो सबसे पहले आपको दिखेगा AB is equal to AC, ठीक है। तो मैं यहाँ पर राइट कर देंगे AB is equal to AC। अब इसका रीजन है गिवन, ये कैसा है, ये गिवन है, ठीक। फिर आपको दिखेगा ये जो BD है इक्वल टू CD, ठीक है। तो BD is equal to CD, ये भी क्या है, गिवन है, ठीक। फिर आपको मिलेगा कि ये जो AD है ये सेम सेम है, मतलब कॉमन है, तो AD is equal to DA, ये वाली जो लाइन है ये वाली, ये दोनों में सेम सेम है, तो ये कॉमन हो जाएगी। Means AD is equal to DA। अब इसका रीजन होगा कॉमन, क्या रीजन होगा, कॉमन।
तो किसी भी Triangle को कंग्रेंट करने के लिए हमें उसकी तीन करस्पॉन्डिंग साइडें या एंगल्स चाहिए होता है। तो तीन हमने यहाँ पर साइडें ले ली है, जैसे कि ये साइड है, ये साइड है और ये साइड है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं so triangle ABD is congruent to triangle ACD by SS rule, ठीक है। किस रूल से? साइड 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 रूल से। अच्छा, अब अगर ये दोनों ट्रायंगल्स कंग्रेंट हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होंगे। कौन कौन से एंगल? देखो, एक एंगल ये वाला इसके इक्वल हो जाएगा, तो ये एंगल होगा angle B A D is equal to angle C A D. क्यों होगा? By C P C T. C P C T मतलब corresponding part of congruent triangle. फिर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ठीक है, मतलब कि angle A B D is equal to angle A C D, ठीक है, ये भी सी पी सी टी से होगा, ठीक। अब मान लीजिए आपका कोई इक्वेशन फर्स्ट है और ये कोई इक्वेशन सेकंड है, तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। देखो अब हम प्रूव करेंगे सेकंड। अब सेकंड में हमें बोला गया कि देखो Triangle A P B को Triangle A C P के कंग्रेंट प्रूव करो। तो सबसे पहले इन्हीं Triangle को लेंगे, consider triangle A B P and triangle A C P we have. तो जब इन दोनों Triangle को लेंगे तो मिलेगा क्या वो देख लो, ठीक है। जब आप Triangle A B P को लोगे तो ये वाला Triangle आएगा ए बी पी, जिसमें ये वाली साइड और ये वाला एंगल Triangle A C P माने कि ए सी पी इसके इस एंगल और इस साइड के बराबर है, ठीक है, यानी A B equal to A C और ये वाला एंगल इक्वल टू ये वाला एंगल। लेकिन आप ध्यान से देखो यहाँ पर जो इक्वेशन फर्स्ट है वहां पर बी ए डी लिया गया है। बी ए डी लेने का मतलब है कि बी ए डी यहां तक, लेकिन इस Triangle में तो हमें पी तक भी जाना है। तो ध्यान से देखना, चाहे आप यहां से लेकर के यहां तक जाओ या पूरा चले जाओ, एंगल सेम ही रहना है। एंगल क्या रहना है? सेम रहना है। तो आप कह सकते हो कि ये जो एंगल है बी ए डी और ये जो एंगल है सी ए डी वो इक्वल हो जाएगा एंगल बी ए पी के, और ये इक्वल हो जाएगा एंगल सी ए पी के। यहां तक हो जाएगा, ठीक है, चाहे यहां तक जाओ और चाहे डी तक जाओ, एंगल तो वही रहेगा। तो ये फ्रॉम इक्वेशन वन से होगा। कहां से? फ्रॉम इक्वेशन वन से, तो एंगल सेम रहेगा। हम यहाँ पर राइट कर सकते हैं angle B A P is equal to angle C A P. ये कहां से हो जाएगा? फ्रॉम इक्वेशन वन से, ठीक है। वो चीज आपको दिखाने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने रफ में राइट किया है। फिर आप देखोगे कि side A B is equal to A C, ये कैसे है? ये गिवन है। और फिर A P is equal to P A, ये कैसे है? ये कॉमन है।
ठीक है, तो आप देखोगे एक एंगल और दो side. So triangle A B P is congruent to triangle A C P. अब रीजन क्या होगा? S A S rule. Reason क्या होगा? एस ए एस रूल। ठीक है, अब जब ये ट्रायंगल कंग्रेंट हो गया तो इनकी देखो, इनकी ये वाली जो साइड है बी पी इक्वल टू हो जाएगा पी सी के, ये वाली साइड इक्वल टू ये वाली side. So B P is equal to P C. ये कैसे हो जाएगा? ये मान लीजिए हमारे क्वेश्चन नंबर थर्ड है और ये होगा बाई सी पी सी टी से। कैसे होगा? सीपीसीटी से। उसके बाद ये वाला जो एंगल है इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा, मतलब ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या हो जाएगा? Equal. So angle B P A is equal to angle C P A. ये क्वेश्चन मान लीजिए फोर हो गया by CPCT, by CPCT. What is the full form of CPCT? Corresponding part of congruent triangle. तो आपने देखा कि आपकी ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल हो गई, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या हो गया? इक्वल हो गया। तो आप इतना राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ेंगे। अब हम अपना थर्ड पार्ट प्रूव करेंगे। देखो थर्ड पार्ट में हमें ये प्रूव करना है कि ये जो एपी है ये एंगल ए को भी डिवाइड कर रहा है और एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर रहा है। तो इसके लिए हम इसका इस्तेमाल करेंगे, ये वाला angle B A P is equal to angle C A P, जो कि फ्रॉम इक्वेशन वन से लिया गया है। As angle B A P is equal to angle C A P from equation one, from equation one. ठीक है, तो होगा क्या यहाँ पर, देखो अब ये बी ए पी कौन सा है, बी ए पी ए है और सी ए पी ए है। तो ऑलरेडी जब ये दोनों एंगल इक्वल हो गया तो एंगल ए क्या हो गया, बाइसेक्ट हो गया। तो हम यहाँ से कह सकते हैं so A P bisects angle A. ठीक है, एक चीज तो प्रूव हो गया। देखो अब आप जानते होंगे एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, क्या चीज, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। तो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी में क्या होता है कि जैसे मान लो ये एक्सटीरियर एंगल है तो इसका प्लस इसका सम कर देंगे तो इसके इक्वल हो जाएगा। ठीक है, यानी कि angle B A P plus angle A P D is equal to क्या हो जाएगा, एंगल बी डी पी। तो ये एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी होती है। तो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी अगर आप नहीं जानते हैं तो पहले रिवाइज कर लें, फिर यहाँ पर आकर के समझें। तो यहाँ पर होगा क्या, देखो angle B A P plus angle A B D is equal to, इधर से लेंगे angle C A P plus angle A C D. अब यहाँ पर देखो इन दोनों का sum exterior angle B D P के इक्वल होगा। किसके इक्वल होगा? एंगल बी डी पी के इक्वल होगा, ठीक। और यहाँ पर ये जो angle C A P plus angle A C D है, इन दोनों का सम होगा ये वाला angle, angle C D P, ठीक है। क्या हो जाएगा? Angle C D P. इसका रीजन क्या होगा? इसका रीजन होगा exterior angle property, exterior angles, ठीक है। तो ये दोनों इक्वल हो गए। अब ये दोनों इक्वल हो गए तो यहाँ पर ये जो डीपी साइड है ना, वो एंगल डी को बाइसेक्ट कर रहा है। So side DP bisects angle D, that is we can say AP bisects angle A as well as angle D. तो यहां से हमारा थर्ड पार्ट भी प्रूव हो गया। अब हम अपने फोर्थ पार्ट की तरफ बढ़ेंगे। सो, अब हम अपने फोर्थ पार्ट को प्रूव करेंगे। देखो फोर्थ पार्ट में क्या होगा, हमने क्वेश्चन फोर में इस एंगल को इस एंगल के इक्वल प्रूव किया है, ठीक है, बाय सीपीसीटी। तो हम यहाँ पे राइट कर सकते हैं as angle B P A is equal to angle C P A. ये कहां से प्रूव किया हमने? फ्रॉम इक्वेशन फोर, ठीक है। तो जब ये दोनों इक्वल हैं और ये वाला जो एंगल है ये एक सीधी लाइन पर बन रहा है, ठीक है, तो सीधी लाइन पर जो एंगल बनता है उनका सम 180 डिग्री होता है, या फिर आप लीनियर पेयर एंगल कह लो। तो हम यहाँ पर कहेंगे angle B P A plus angle C P A is equal to 180 degree. यहां से हो गया हमारा angle B P A plus, अब ये जो एंगल सी पी ए है तो आप देखो angle C P A is equal to angle B P A है, तो इसको रख देंगे यहाँ पर angle B P A is equal to 180 degree. तो ये दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा two angle B P A is equal to 180 degree. Two इधर इंटू में है, इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो angle B P A divide में ऐसे जाएगा, तो टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, जीरो लगा देंगे तो 90 डिग्री। तो एंगल बी पी ए कितना हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक। अब होगा क्या इससे, देखो यहां पर as angle B P A is equal to 90 degree and ये B P equal to P C, B P is equal to P C from equation third, then अब होगा क्या, we can say जो AP है वो परपेंडिकुलर हो जाएगा BC पर। किस पर? BC पर परपेंडिकुलर हो जाएगा। 90 डिग्री का मतलब परपेंडिकुलर, और जब परपेंडिकुलर हुआ, ये दोनों इक्वल है, तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं AP is the perpendicular bisector of BC। तो यही हमें प्रूव्ड करना था और प्रूव्ड हो गया। ठीक है, तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर सकते हो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।